हेलो फ्रेंड्स, क्या करेंगे अगर आप ब्रेक लगाते हैं और ब्रेक लगाते समय ब्रेक पेडल आपका ऐसे वाइब्रेशन करने लग जाए। आपने ब्रेक पेडल पे पैर रखा और ऐसे ऐसे वाइब्रेशन वो फील हो रही है, आखिर उसका रीजन क्या है, उसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन बहुत छोटा सा होता है, रीजन भी मैं आपको बता दूंगा। लेकिन हाँ, कभी-कभी लोग इससे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि कुछ गाड़ियों का नेचर ही होता है इस तरह से ब्रेक पेडल का वाइब्रेट करना, वो बहुत थोड़ा होगा। वो भी आगे आपको बताऊंगा कि कौन सी गाड़ियाँ होंगी जिनका ऐसा नेचर होगा और कौन सी गाड़ियाँ होंगी जिनके अंदर ये अगर ऐसा फील करते हैं आप वाइब्रेशन तो उसको आप एज ए प्रॉब्लम कंसीडर करेंगे और प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। लेकिन हाँ, ये जो कंडीशन है ये कंडीशन brake Fail नहीं है। कई बार लोग हर चीज़ को brake Fail बोल देते हैं, brake Fail हो गया, brake Fail हो गया। ब्रेक पेडल आपका नीचे जाके लग रहा है, यानी कि पेडल बहुत नीचे जा रहा है, तब उसके बाद जाके ब्रेक आ रहे हैं। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था, लेकिन वो कंडीशन भी brake Fail की नहीं है। brake Fail की जो कंडीशन होती है वो भी बताऊंगा आपको, लेकिन पहले जान लेते हैं कि इस पेडल के वाइब्रेशन का क्या रीजन होता है। तो वाइब्रेशन का जो पहला रीजन आपको चेक करना है वो बताता हूं आपको। ब्रेक पेडल में जो वाइब्रेशन आता है वो आता है हमारे फ्रंट ब्रेक की वजह से। आपने पेडल पे पैर रखा, पेडल वाइब्रेट कर रहा है, कई बार स्टीयरिंग भी वाइब्रेट करता है। कंडीशन क्या होती है, यहां से आपको देखने मिलेगा। फ्रंट ब्रेक डिस्क पैड होते हैं सभी कार में। फ्रंट ब्रेक आपको ब्रेक शू वाले नहीं मिलेंगे, यहां आपको डिस्क पैड मिलेंगे। डिस्क पैड किस तरह से होते हैं? डिस्क पैड होते हैं कुछ इस तरह से। ये पैड ये डिस्क को पकड़ते हैं इस तरह से। जब ये डिस्क, जिस डिस्क को पकड़ रहे हैं उस डिस्क में अनइवन अगर घिसाव है, उबड़ खाबड़ है, ऊंचा नीचा है, तो उस कंडीशन में आपका ये ब्रेक पेडल वाइब्रेशन करेगा। डिस्क कहाँ है, ये देखिए, अभी ये देख रहे हैं डिस्क है। ये डिस्क में जब घिसाव ऊंचा नीचा होगा यानी कि अनइवन होगा, तो उस कंडीशन में आपका ये ब्रेक पेडल ऐसे ऐसे वाइब्रेशन कर रहा होगा। और सेकंड चीज, कुछ गाड़ियों का नेचर होता है इस तरह से वाइब्रेशन करना, लेकिन वो वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बहुत हल्का सा आपको अगर पैर में फील हो रहा है और आपकी गाड़ी में एबीएस ब्रेक सिस्टम है तो फिर ये नॉर्मल है, इसको इग्नोर कर दीजिए। लेकिन हाँ, एबीएस नहीं है, वाइब्रेशन हो रहा है और ज़्यादा फील हो रहा है, और एबीएस वाली में भी अगर आपको बहुत ज़्यादा फील हो रहा है तो फिर ज़रूर आप इस चीज़ को चेक कीजिए, अनइवन घिसाव आपकी डिस्क में हुआ है। अब इसका सोल्यूशन क्या होता है? सोल्यूशन के लिए आपको क्या करना होता है, व्हील को रिमूव करेंगे, ये डिस्क को बाहर निकलवाएंगे और डिस्क बाहर निकाल के आपको ले जाना पड़ेगा लेथ मशीन पे। लेथ मशीन पे उसकी रीसर्फेसिंग होगी। रीसर्फेसिंग का मतलब होता है ऊपर की एक लेयर को हल्का सा कट कर देना, जहां ऊंचा है वो चीज हट जाएगी, बाकी उसको बिल्कुल इवन कर देंगे, सरफेस बिल्कुल बराबर कर देंगे, तो वो हो गया उसका रीसर्फेसिंग। लेकिन कई बार रीसर्फेसिंग कराने के बाद भी प्रॉब्लम आती है गाड़ी के अंदर यही वाली, और ये बढ़ जाती है। वो क्यों आती है? क्योंकि अगर आप लेथ मशीन वालों को देते हैं तो किसी एक्सपर्ट लेथ वालों को दीजिए जिनका डेली का ये काम हो और वो एक्सपर्ट हो अपने काम में। क्यों? कई बार क्या होता है, लेथ मशीन वाले कुछ एक्स्ट्रा कट लगा देते हैं, ज़्यादा कट लगा देते हैं। ज़्यादा कट लगाने से होगा क्या, आपकी डिस्क खराब हो जाएगी। अब उसके बाद फिर आपको वो डिस्क चेंज करनी पड़ती है। और एक कंडीशन, आपने रीसर्फेसिंग एक बार करा ली, फिर एक बार करा ली, अब उसके बाद जब आप कराने जाएंगे तो डिस्क बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी, तो उस कंडीशन में दो बार से तीसरी बार मत कराइए, मैं तो कहता हूँ एक बार करा लीजिए, सेकंड टाइम में उसको डिस्क को ही चेंज कर दीजिए। और वो सेकंड टाइम जो आप कराएंगे तो उसका नंबर भी आपके पास आएगा कम से कम ढाई से तीन लाख किलोमीटर के बाद। तो ढाई तीन लाख किलोमीटर चला ली तो उसके बाद आप उसकी डिस्क को चेंज कर लीजिए, आपने बीच में एक बार रिसर्फेसिंग भी करवा ली है। अब जो गाड़ियों में एबीएस इंस्टॉल होता है उनका नेचर ही होता है इस तरह से वाइब्रेट करना। क्यों? क्योंकि उनके जो डिस्क पैड होते हैं वो डिस्क पैड डायरेक्ट ऐसे पकड़ते नहीं हैं, वो कंटिन्यू इस तरह से पकड़ते हैं ताकि गाड़ी स्किड ना करे, फिसले नहीं। तो वो उसका एक नेचर है, उसको आप इग्नोर कीजिए। लेकिन हाँ, इस तरह से ज़्यादा पेडल वाइब्रेट कर रहा है तो प्रॉब्लम यही होगी। इस कंडीशन को आप brake Fail नहीं कह सकते। ब्रेक पेडल नीचे चला गया उसको भी brake Fail नहीं कह सकते। brake Fail उस कंडीशन को आप कह सकते हैं प्रेशर निकल गया आपका, आपने पेडल दबाया, बिल्कुल ब्रेक नहीं आ रहे हैं, आप कितनी बार भी पेडल क्यों ना दबा लो ब्रेक नहीं आ रहे हैं, उस कंडीशन को कहते हैं brake Fail. Brake Fail की कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, कौन सी ऐसे प्रिकॉशन है जो आपको रखना चाहिए, कभी brake Fail हो गया तो आप क्या करेंगे चलती गाड़ी में, अगर कहेंगे तो उसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो मैं बना दूंगा। लेकिन हाँ, उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना पड़ेगा कि हाँ आपको इस तरह की वीडियो पसंद आ रही है, तो ज़रूर मैं आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियोस लाता रहूँगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, और हाँ मन में अभी भी कुछ सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में सवाल भी लिख सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.